नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 24 अगस्त शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। पूर्व की अशोक गहलोत सरकार की ओर से बनाए गए 19 जिलों को लेकर कमेटी की रिपोर्ट जल्द आने वाली है। कमेटी के अध्यक्ष पूर्व आईएएस अधिकारी ललित के पंवार ने कहा कि 30 अगस्त को सरकार को रिपोर्ट सौंप दी जाएगी। इसके बाद तय हो जाएगा कि पूर्व सरकार के कार्यकाल में बनाए गए नए जिलों में से कितने रहेंगे, कितने नहीं। समीक्षा को लेकर पूर्व आईएएस अधिकारी ललित के पंवार की अध्यक्षता में बनाई गई कमेटी अपनी रिपोर्ट को फाइनल करने जा रही है। पंवार ने कहा कि उनका कार्यकाल 31 अगस्त तक का है और कोशिश रहेगी कि 30 अगस्त तक रिपोर्ट सरकार को सौंप दें। नए जिले बनाने को लेकर देश में जो भी मापदंड हैं उनसे तुलना करके यह रिपोर्ट बनाई जा रही है। इसमें कौन से जिले रहेंगे और कौन से नहीं, यह सरकार को ही तय करना है। भजनलाल सरकार ने रिव्यू के लिए 12 जून को उप मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा के संयोजन में एक मंत्रिमंडलीय उप समिति गठित की थी। पंजाब यूनिवर्सिटी छात्र संघ के चुनाव का ऐलान हो गया है। 5 सितंबर को यूनिवर्सिटी और शहर के 11 कॉलेजों में चुनाव होंगे। साथ ही पुलिस भी एक्टिव हो गई है। यूनिवर्सिटी के मुताबिक चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया 29 अगस्त को साढ़े नौ बजे से शुरू होगी, जबकि उसी दिन सुबह साढ़े दस बजे से नामांकनों की स्क्रूटनी की प्रक्रिया शुरू होगी। 30 अगस्त को सुबह 10 बजे से 12 बजे तक नामांकन वापसी की प्रक्रिया होगी। वहीं उसी दिन दोपहर ढाई बजे उम्मीदवारों के नाम प्रदर्शित कर दिए जाएंगे। 5 सितंबर को सुबह साढ़े नौ बजे से वोटिंग शुरू होगी। रिजल्ट भी उसी दिन आएगा। चुनाव में करीब इक्यावन हजार स्टूडेंट्स हिस्सा लेंगे। पीयू के 80 विभागों के करीब 16,000 स्टूडेंट्स इस दौरान मतदान करेंगे, जबकि शहर के कॉलेजों के करीब 35,000 स्टूडेंट्स चुनाव में हिस्सा लेंगे। बाड़मेर जिले में खाना बनाने को लेकर दो सगे भाइयों में कहासुनी हो गई। विवाद इतना बढ़ा कि छोटे भाई ने खाट पर सो रहे बड़े भाई की हत्या कर दी। हालांकि हमलावर भाई ने ही घटना की जानकारी सुबह पड़ोसियों और रिश्तेदारों को दी, जिसके बाद मामले का खुलासा हो सका। घटना नागाणा थाना इलाके हुड्डों की ढाणी बाटाड़ू गांव की है। थानाधिकारी जमील खान ने बताया कि बाटाड़ू हुड्डों की ढाणी गंगावास निवासी 45 वर्षीय रेवंता राम व 50 वर्षीय भोमाराम दोनों भाई साथ में ही रहते हैं। माता पिता की कई साल पहले मौत हो चुकी है। रात को दोनों के बीच खाना बनाने को लेकर कहासुनी हो गई और झगड़ा बढ़ गया। नशे में डूबे छोटे भाई ने सो रहे बड़े भाई भोमाराम की हत्या कर दी। एसपी नरेंद्र सिंह मीणा ने बताया कि दोनों भाई अविवाहित हैं। दोनों खेत में ढाणी में साथ रहते थे और खेतीबाड़ी का काम करते थे। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
राज्य के तीन हजार सात सौ सैंतीस महात्मा गांधी इंग्लिश मीडियम स्कूलों में रिक्त पदों को भरने के लिए कल रविवार 25 अगस्त को स्टाफ चयन परीक्षा आयोजन की जाएगी। अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में लगने के लिए राज्य के विभिन्न जिलों से सतासी हजार सात सौ पिचासी शिक्षकों ने आवेदन किया है। हालांकि इंग्लिश मीडियम स्कूलों में इनमें से केवल बीस फीसदी शिक्षकों को ही पदस्थापन मिल पाएगा। राज्य के स्कूलों में शिक्षकों के सत्रह हजार पाँच सौ पद ही रिक्त हैं। उधर महात्मा गांधी इंग्लिश मीडियम स्कूलों में पहले से कार्यरत शिक्षकों के लिए भी अच्छी खबर है। न्यायालय ने पूर्व से इंग्लिश मीडियम स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों को भी 25 अगस्त को होने वाले चयन परीक्षा में शामिल करने का निर्णय दिया है। अनेक शिक्षकों ने इस संबंध में कोर्ट में याचिका लगाई। कोर्ट ने ऑफलाइन आवेदन लेकर ऐसे शिक्षकों को चयन परीक्षा में शामिल करने के निर्देश दिए हैं। बीकानेर जिले में हुए दर्दनाक सड़क हादसे में तीन युवकों की मौत हो गई। घटना रासीसर में भारतमाला रोड की है। नोखा थाना क्षेत्र में हुए इस हादसे में एक युवक घायल भी हुआ है। नोखा सीईओ हिमांशु शर्मा ने बताया कि रासीसर से चार लोग कार में सवार होकर बीकानेर की ओर जा रहे थे। इस दौरान घर से दो किलोमीटर दूर एनएच बासठ पर भारतमाला रोड के पास बीकानेर की ओर से आ रही कार से उनकी टक्कर हो गई। हादसे में रासीसर बड़ा गांव निवासी ओम प्रकाश बिश्नोई, जगदीश साध, मनोज सिद्ध निवासी बम्बलू बीकानेर की मौत हो गई, जबकि नापासर निवासी सोहन को गंभीर हालत में बीकानेर के पीबीएम अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। अभी तक हादसे का कारण नहीं पता पाया है। पुलिस ने दोनों गाड़ियों को जब्त कर लिया है। पुलिस घटना की जांच कर रही है। बीजेपी के प्रदेश प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल ने टोंक में कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का दंगों का इतिहास रहा है। नेहरू लाशों पर बैठकर प्रधानमंत्री बने थे। उन्हें कुर्सी की भूख थी। सबको पता था कि जिन्ना छह महीने में मर जाएंगे। टोंक में देवली उनियारा विधानसभा सीट पर उपचुनाव को लेकर हुए संगठनात्मक बैठक में राधा मोहन दास ने कहा, आज़ादी छह महीने बाद मिल जाती तो देश का बंटवारा नहीं होता, लेकिन नेहरू को प्रधानमंत्री बनना था। राजीव गांधी ने दंगों की राजनीति की। साल उन्नीस सौ चौरासी में सिख दंगों में राजीव गांधी ने षड्यंत्र किया था। उन्होंने हिंदू और सिखों को लड़ाने का काम किया। अब कांग्रेस उस नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ समझौता करके बैठी है जो कहती है कि अगर वो सत्ता में आई तो अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को फिर से लागू करेगी। इनका इतिहास तो दंगे कराने का रहा है। केंद्र के बाद अब राजस्थान सरकार ने भी सरकारी कर्मचारियों के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस की गतिविधियों में शामिल होने पर लगी रोक हटा दी है।
सरकारी कर्मचारी और अफसर अब आरएसएस की हर गतिविधि में शामिल हो सकेंगे। कार्मिक विभाग ने सरकारी कर्मचारियों को आरएसएस की गतिविधियों में शामिल होने पर लगी बावन साल पुरानी रोक को हटाने का सर्कुलर जारी कर दिया है। कार्मिक विभाग के सर्कुलर के अनुसार उन्नीस सौ बहत्तर और उन्नीस सौ इक्यासी के निर्देशों की समीक्षा करने के बाद आरएसएस का उल्लेख हटाने का फैसला किया गया है। जिन संगठनों की गतिविधियों में शामिल होने से पहले रोक थी, उस सूची में आरएसएस का नाम हटा लिया गया है। इस रोक के हटने के बाद अब सरकारी कर्मचारी आरएसएस की शाखाओं में जाने से लेकर उसके सहयोगी संगठनों की हर गतिविधि में शामिल हो सकेंगे। पहले आरएसएस के कार्यक्रमों में जाने पर रोक थी। पंजाब के फाजिल्का जिले के अबोहर में लोगों को ब्याज का लालच देकर और कमेटियां डलवाकर लोगों का करोड़ों रुपया लेकर एक आरोपी शहर से फरार हो गया। यह मामला इन दिनों चर्चा का विषय बना हुआ है। उक्त व्यक्ति के घर के बाहर और दुकान पर ताला लटका हुआ है। हैरानी इस बात की है कि उस व्यक्ति की ओर से अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को भी नहीं बख्शा गया। जानकारी के अनुसार फाजिल्का रोड स्थित भगवानपुरा बस्ती निवासी उक्त व्यक्ति की ओर से लोगों को मोटे ब्याज का लालच देकर और कमेटियां डालकर करीब डेढ़ करोड़ रुपया एकत्रित किया गया। मामले में उसने लोगों को अपने विश्वास में लेकर कार्य किया और रातों रात रफू चक्कर हो गया। बताया जाता है कि वह जौहरी मंदिर के निकट नोटबुक का कार्य करता था। जिन लोगों ने उसे पैसे दिए हुए थे, उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। नगर थाना पुलिस ने बताया कि अभी तक ऐसी कोई शिकायत नहीं पहुंची है। शिकायत मिलेगी तो कार्रवाई करेंगे। भरतपुर के रूपवास कस्बे में दो बाइक सवार बदमाशों ने एक व्यापारी से उसका बैग लूट लिया। व्यापारी के बैग में एक लाख रुपए कैश, बही खाते और मोबाइल था। घटना की सूचना जैसे ही पुलिस को लगी तो पुलिस ने व्यापारी का मोबाइल ट्रेस किया, जिसके बाद व्यापारी का मोबाइल और बही खाता मिल गया, लेकिन लुटेरों का अभी तक कुछ पता नहीं लग पाया है। पुलिस आसपास के इलाके में सीसीटीवी कैमरे खंगाल रही है। व्यापारी विनोद मंगल ने बताया कि वह परचून का थोक व्यापारी है। वह अन्य व्यापारियों से कलेक्शन कर वापस आ रहा था। इस दौरान दो बाइक सवार उसके पीछे आए और हनुमान चौक के पास दोनों व्यापारी का बैग लूटकर फरार हो गए। रूपवास थाना पुलिस घटनास्थल के आसपास के सीसीटीवी कैमरे खंगाल रही है। अभी तक बदमाशों का कुछ पता नहीं लग पाया है। बाड़मेर में साइकिल पर नीट कोचिंग क्लास जा रहे सत्रह साल के स्टूडेंट्स को बुलेरो कैंपर ने टक्कर मार दी। इसके बाद एक बाइक और एक जीप को टक्कर मारकर मौके से गाड़ी को लेकर फरार हो गया। साइकिल सवार छात्र की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। कोतवाली पुलिस के अनुसार कवास अनानियों की ढाणी गांव हाल बाड़मेर शहर निवासी सत्रह वर्षीय पंकज सुबह घर से साइकिल पर कोचिंग क्लास जा रहा था। कस्टम क्वार्टर के पास की गली से सर्विस रोड पर सिंदरी सर्किल से आ रही बुलेरो कैंपर ने साइकिल को टक्कर मार दी। छात्र की मौके पर ही मौत हो गई। कैंपर ने एक बाइक और जीप को भी क्षतिग्रस्त कर दिया। कोतवाल लेखराज सियाग ने बताया कि बुलेरो कैंपर की तलाश की जा रही है। मृतक तीन भाई बहन में सबसे छोटा था।
राजधानी जयपुर में नशीली कॉफी पिलाकर एक युवती से रेप का मामला सामने आया है। परिचित युवक ने मिलने के बहाने उसे अपने घर बुलाया, रेप कर बनाए अश्लील वीडियो को वायरल करने की धमकी दी। भांकरोटा थाने में झोटवाड़ा निवासी 20 साल की युवती ने दी रिपोर्ट में बताया कि परिचित होने के कारण आरोपी ने उसके पीछे काफी समय से बातचीत है। आरोपी परिचित ने मिलने के बहाने उसे भांकरोटा बुलाया। विश्वास में आकर पीड़ित युवती मिलने बुलाने पर 3 अगस्त को उसके घर गई। आरोपी परिचित ने कॉफी में नशीली दवाई पिलाकर बेहोशी का फायदा उठाकर रेप किया और दुष्कर्म कर उसके अश्लील वीडियो बना लिए। होश आने पर विरोध करने पर मोबाइल में अश्लील वीडियो दिखाकर चुप करवा दिया। वीडियो वायरल करने की धमकी देकर ब्लैकमेल करने लगा। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।